हेलो 3N फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होकर आप सभी लोग बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो, चैनल पे कमेंट कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पे कमेंट कर दो फटाक से यार। ये तो काम तुम लोग जल्दी कर दो। अब एक तुम लोग को इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि भाई घर में गेस्ट आए हुए हैं, मतलब आने वाले हैं, तो उनकी तैयारियों में लगा हुआ हूँ मैं। तो हो सकता है थोड़ा सा वीडियो का टाइम इधर उधर हो सकता है, नाइट के वीडियो का, बट डोंट वेरी, क्योंकि आज रात को ही वो चले भी जाएंगे। तो ट्राई करेंगे कि अपना सब कुछ टाइम पे ही रहे। अब आ जाओ फटाक से इस वीडियो को ही निपटाते हैं, क्योंकि अभी बहुत सारे अरेंजमेंट बाकी हैं भाई जो मेरे ऊपर थोपे गए हैं। तो सभी लोग यहाँ वहाँ से मेरा नाम चिल्ला रहे हैं। मैं अभी ऊपर टेरेस पे आके बैठ गया चुपचाप, कुंटा दबा के कोपचे पे। खैर आ जाओ पिछला एपिसोड पे चलते हैं। पिछला एपिसोड काफ़ी शानदार था, जहाँ हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जियोयान निकल चुका होता है एक न्यू जर्नी के लिए। न्यू जर्नी क्या थी, मतलब वहाँ का जो काम धाम था वो पूरा हो चुका था। जियांसू से जियान ने बातचीत की थी और उससे कहा था कि भाई तुम रहो फाइटिंग गॉड अलायंस में। जियांसू जियान से मोटिवेटेड होकर अपने सोल ब्लड एग्रीमेंट को जियान को सौंप दे दी। तो जियान कहता है नहीं, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं, मुझे तुम पर विश्वास है। तभी जियांसू कहती कि आप योहानिस के रेनकार्नेशन हैं, जिस पे जियान कहता है हो भी सकता हूँ। तभी वो कहती तो फिर आपके यहाँ डेमन गॉड की सील क्यों है? जो देख के जियान कहता है ये एक सीक्रेट है जो अभी नहीं बताया जा सकता है, बाद में पता चलेगा। जिस पे जियांसू तुरंत ही एग्री हो जाती है। दूसरा अब जो जू बैन होता है, बू जैन बैन जू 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 ऐसी तैसी मैं जानते जो कुछ उसका नाम हो, वो भी जियान को अपना सोल ब्लड एग्रीमेंट देता है। तो जियान उसे सौंप देता है, किसे, क्या नाम था इसका, सॉरी हाँ जियांसू को दे देता है कि भाई अगर ज़रूरत है इसे मार देना। जिसके बाद ये दोनों फाइटिंग गॉड अलायंस में लौट जाते हैं। जोयान स्टार कंपनी स्टार पैलेस को वापस करके ग्रेट थाउजेंड सिटी पे आ जाता है। अब यहाँ पे हमने देखा हुआ होता है कि जियांसू जब वहाँ जिनबू या बाकी लोगों को देखती है तो फाइटिंग गॉड अलायंस में अलग ही लफड़े चल रहे थे, किसी को कोई मतलब नहीं। जियांसू वहाँ पे कुछ भी बता देती है, वो लोग कुछ भी मान लेते हैं और बात वहीं ख़त्म हो जाती है। दूसरी तरफ जहाँ जियोयान जब थाउजेंड स्टार सिटी में पहुँचता है तो उसे पता चलता है कि भाई यहाँ तो अलग ही लफड़े चल रहे हैं। जो डिंगियो के फादर थे डिंग यानताओ, उनको कोई परेशान कर रहा है वो फाइटिंग गॉड अलायंस के नाम पे। जोन कहता है रे ऐसी की तैसी, नाम बताओ किनका है। वैसे ही फाइटिंग गॉड अलायंस से मेरा छत्तीस का आंकड़ा है, उड़ा देते हैं। जो देखा डिंग ताओ कहता है कि यार ऐसा है कि मामला अगर शांति से निपट जाए तो जोन कहता है देखो यार हम शांति वांति वाले आदमी है नहीं, बट आप कह रहे हो तो ट्राई कर लेंगे, ना निपटा तो शांत कर देंगे। जो देखा डिन टाओ कहता है ठीक है जैसी आपकी मर्जी, और चाय वाय पीने लगते हैं लोग। मैं एपिसोड वहीं एंड कर देता हूँ, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो चलो देख लेते हैं कि क्या होने वाला है इस एपिसोड में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग हमें दिखाया जाता है थाउजेंड स्टार सिटी के सबसे ऊपरी मंजिल में एक बेहद आलीशान सब बना हुआ पैलेस, और दरवाजे के ओपन होती है अंदर से गाने की आवाज़ें आ रही होती है और बड़ी संख्या में लोग ये नज़ारा देख रहे होते हैं। बेहतरीन फिगर वाली खराब कपड़ों में लड़कियां होती हैं और काफ़ी सारे लड़कों के बीच में गाना और नाच चल रहा होता है। और जान ने भी काफ़ी लॉन्ग टाइम से ऐसे सीन नहीं देखे थे। जिसके बाद इस पैलेस के दूर के छोर पर दो आदमी बैठे हुए होते हैं और उनके कपड़े से लग रहा था जैसे वो फाइटिंग गॉड अलायंस के हों। साथ ही उनके होठों पर एक स्माइल होती है जैसे कि उनके सामने की हर एक चीज़ उन्हें काफ़ी अच्छी लग रही हो। लेकिन इसी टाइम पे पैलेस का दरवाज़ा धीरे धीरे की आवाज़ के साथ ओपन होता है यार, सॉरी बूम की आवाज़ के साथ फट जाता है। और इस ब्लास्ट ने तुरंत ही पैलेस में चीख पुकार मचा दी होती है। यहाँ तक कि दो फिगर जो दूर बैठी हुई होती है भयंकर गुस्से के साथ उठकर खड़ी होती है। और इसके बाद वो सबसे पहले डिन यान ताओ को देखते हुए जोर से चिल्लाते हुए कहते हैं, डिन यान ताओ, क्या तुमने मेरे दरवाजे को उड़ाने की हिम्मत की? तुम्हें नहीं लगता तुम कुछ ज़्यादा बहादुर बन रहे हो? और इतना कहने के बाद दोनों ही लोग बुरी तरीके से आगे की तरफ निकलते हैं और उनकी बॉडी से पावरफुल फ्लक्चुएशन होने लगता है, जिससे हर किसी को अपने सीने में जकड़न सी फील होती है कि अरे बाप रे। आखिरकार यहाँ के जो ज़्यादातर लोग थे वो एक वन स्टार या टू स्टार फाइटिंग इमॉर्टल थे। दूसरी तरफ इन दोनों लोगों को अपनी तरफ भागता हुआ देखकर डिंग्यू एक कदम आगे बढ़ाकर एक्शन पे आ जाती है, लेकिन उसी टाइम पे जो है डिंग्यू के कंधे पे हाथ रखते हुए कहता है, रुक जा मेरी छोटी महारानी, पीछे आ जा यार, मैं आया हुआ हूँ, पूरा फुटेज ले जाएगी क्या? Do you know I am the lead character? मैं हूँ ना, मेरी लाइमलाइट है, पीछे रह। यहाँ जुआन ने ज़्यादा कुछ नहीं किया था, बस उसने अपनी पावर का टेन परसेंट ही तो रिलीज किया था। अब वो गेट इतना भी बर्दाश्त नहीं कर पाया तो इसमें जो यान की क्या ही गलती थी। दूसरी तरफ यहाँ पे अचानक ही दोनों फिगर स्टेबल हो गई होती हैं और जान के पावर के टेन परसेंट पे ये लोग खून की उल्टियाँ करने लगते हैं और धड़ाम के साथ घुटनों के बल जमीन पर बैठ जाते हैं और कठिनाई से अपने सिर को उठाते हुए जो यान को अनबिलीवेबल तरीके से देखते हुए कहते हैं फाइटिंग गॉड, जिस पे जॉन कुछ भी नहीं बोलता और सीधा ही उन दोनों की तरफ आता है। और जब वो उनके कपड़े को पहने हुए देखता है तो कहता है, ऐसा लगता है कि आप फाइटिंग गॉड अलायंस से हैं, लेकिन नाइन्थ लेवल में मैंने आपके जैसे बास्टर्ड्स को देखा नहीं। उनकी बातों को सुनकर, जुआन की बातों को सुनकर वो दोनों ही लोग आंखें से कोड़ लेते और तुरंत ही कहते हैं, आप कौन हैं? पप्पा बोल पप्पा। जुआन की बातों को सुनकर ये लोग अपनी आंखें सिकोड़ लेते हैं और तुरंत ही कहते हैं, आप कौन हैं? अगर आप हमें मारने की हिम्मत करते हैं तो नाइन्थ योहानिस आपको जाने नहीं देंगे। फाइटिंग गॉड अलायंस के मेंबर के तौर पर उन्हें जुआन से बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था और वो सीधे ही जॉन को धमकी देते हैं, जो देखकर जॉन कहते हैं, ओह, नाइन्थ योहानिस ने आपको यहाँ पे भेजा है। जॉन के सामने बैठे हुए दो घुटने के बल बंदे और भी ज़्यादा चौड़ में आगे होते हैं और तुरंत ही कहते हैं, ऑब्वियसली हमें नाइन्थ योहानिस ने यहाँ पर भेजा है। तभी जॉन अपने सामने घुटनों के बल बैठे हुए इन दोनों लोगों को देखते हुए कहता है, फिर तो आप स्वाभाविक तौर पर फाइटिंग गॉड अलायंस के बारे में जानते ही होंगे और आपको ये भी पता होगा नाइन्थ हेवन में न्यू यो हाइनेस आए हैं, वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है। लेकिन मैंने तो सुना है कि आपके ninth your highness divine punishment land से कभी बाहर ही नहीं आ पाए, यहाँ तक कि मुझे डर है कि कहीं वो अंदर ही ना मर गए हों। और ऐसा कहते हुए जान के चेहरे पर एक स्माइल होती है जो सुनकर वो दोनों ही चौंकते हुए एक दूसरे को देखते हैं कि ये कब हुआ। वो तुरंत ही कहते हैं, हम काफ़ी लॉन्ग टाइम से यहाँ पे हैं, हमें इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं कि फाइटिंग गॉड अलायंस में क्या हुआ, लेकिन यहाँ बकवास मत करो, अगर तुमने हमें मारने की हिम्मत की तो फाइटिंग गॉड अलायंस निश्चित तौर पर तुम्हें जाने नहीं देगा। साथ ही ऐसा लग रहा था फाइटिंग गॉड अलायंस के बारे में जैसे सब कुछ जानते हो। तभी जान उन दोनों को शांति से देखता है और थोड़ी देर बाद ओरिजिन कुई के माध्यम से अपने चेहरे को बदलता है, सॉरी ओरिजिन कुई का यूज़ करके एक टोकन निकालता है और उसे उन दोनों के सामने दिखाते हुए कहता है, क्या इसे जानते हो? मुझे याद नहीं आ रहा कि यह हुआ कब कि मैंने तुम्हें लोअर रियलम में भेजा हो ये सब करने के लिए।
जो तुम यहाँ करना चाहते हो। जो यान के हाथ में नाइन्थ हाइनेस का टोकन होता है, जो देखकर उनकी आंखें सिकुड़ गई होती हैं, क्योंकि फाइटिंग गॉड अलायंस के मेंबर के तौर पे आप एक नज़र में जॉन के हाथ में रखे हुए टोकन को पहचान सकते थे। साथ ही जोयान को जियो फैंग के तौर पर बदलते हुए देखकर वो चौंक गया होते और तुरंत ही कहते हैं, न न न नाइन्थ यो हाइनेस, आप आप यहाँ क्यों हैं? ये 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 हमारे लिए बुरी चीज़ है। यो हाइनेस, हम वास्तव में बहुत गंदे लोग हैं, हमें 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 माफ़ कर दे, हमारी जान बख्श दे। दोनों ही लोग जो होते हैं वो पागलों की तरह जॉन को ग्रीट करने लगते हैं और इस तरीके की सिचुएशन को बदलता हुआ देखकर हर कोई हक्का बक्का रह गया होता है। साथ ही ऐसा लग रहा होता है कि इनके लिए तो जॉन की फिगर जैसे किसी गॉड से कम ना हो। साथ ही इन दोनों ने जो कहा था उसे सुनकर डिंग यानताओ और भी ज़्यादा कंफ्यूज हो गया होता है कि नाइन्थ यो हाइनेस। डिंग यानताओ खुद ही कहता है, हालांकि उसकी आवाज़ तेज नहीं थी। तभी डिंग कहती है, फादर, ये यंग मास्टर जो की जो प्रेजेंस है वो थोड़ा सा हार्ड है, आप इसके बारे में चिंता मत करिए, बिजनेसमैन आदमी है ना आप, प्रॉफिट पे ध्यान दीजिए। साथ ही डिंग्यू की माँ ऑब्वियसली फाइटिंग गॉड अलायंस के हाथों मारी गई थी, इसलिए डिंग्यू तो वैसे भी फाइटिंग गॉड अलायंस से नफरत करती है। साथ ही डिंग्यू को ऑब्वियसली जॉन की प्रेजेंट टाइम की सारी सिचुएशंस का पता था। साथ ही उसकी माँ की डेथ की भी जांच पूरी तरीके से की जानी चाहिए और जब जियान वास्तव में फाइटिंग गॉड अलायंस पर विजय प्राप्त कर लेगा तो इन सबसे बदला लेने में बहुत देर नहीं होगी। दूसरा जियान इन दोनों लोगों को देख रहा होता है जो दया की भीख मांग रहे होते हैं, तो उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया होता है उनकी आंखों के सामने, जिसके बाद वो धीरे धीरे घूमता है और ऐसे उंगलियां घुमाता है और दो फ्लेम निकलती हैं और उन दोनों के ऊपर गिरती हैं और वे दोनों पल भर में जलकर चीख पुकार के साथ कुछ ही सांसों के अंदर राख में बदल चुके होते हैं। और जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है, लोअर रियलम्स में इस तरीके की बदमाशी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हालांकि इसमें तो कोई शक नहीं था कि यह फाइटिंग गॉड अलायंस के मेंबर थे, लेकिन जॉन को उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में फाइटिंग गॉड अलायंस का नाम यूज़ करके यहाँ पे कमजोरों को धमकाने के लिए अपनी प्रेजेंस का यूज़ करेंगे और ऑब्वियसली ऐसे लोग फाइटिंग गॉड अलायंस के मेंबर नहीं हो सकते। जिसके बाद जुआन घूमते हुए यहाँ से चला जाता है। दोस्तों डिंग यानताओ ने अपना दिमाग लगाया और सैकड़ों सालों तक चल रही इस प्रॉब्लम को बर्दाश्त किया था, लेकिन उसे जुआन ने एक उंगली के झटके के साथ सॉल्व कर दिया था, यहाँ तक कि उन दोनों को जान से मार डाला था। डिंग यानताओ कोई रिएक्शन दे पाता उससे पहले ही मामला सॉल्व हो चुका था और सब कुछ इतनी तेजी से हुआ था और इतनी आसानी से कि यहाँ तक कि कोई बड़ी लड़ाई तक नहीं हुई और इन लोगों को ऐसे दफना दिया गया जैसे ये एक तरफा रहा हो। जिसके बाद डिंग यानताओ जो यान को देखता है, जिसके चेहरे पर टेंशन फ्री स्माइल थी, तो वो समझ गया होता बंदा वास्तव में काफ़ी पावरफुल है। जिसके बाद जान कहता है हमें एक साल के बाद यहाँ से जाना होगा, तो डिंग्यू अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम बिताओ और हमारी चिंता मत करो। और ऐसा कहते हुए जान सिर हिलाता है। साथ ही यह साल ऑब्वियसली बहुत जल्दी बीत गया होता है और जो यान को भी काफ़ी ज़्यादा पेशेंस फील हुआ था। हालांकि यह केवल कुछ ही टाइम के लिए था, क्योंकि इसके बाद जो यान जिया जिंगहुई के प्रॉब्लम्स में फंस गया होता है। साथ ही जिया जिंगहुई सीधा ही जो यान को गाना सुनने और डांस देखने के लिए खींच ले जाता है। हालांकि जॉन पहले मना करता है, लेकिन ऑब्वियसली यार दिल सबका करता है और जिया जेंगहुई की आदतें जो यान के अंदर धीरे धीरे आने लगती हैं। साथ ही थाउजेंड स्टार सिटी में ऐसी कई ऐसी कई जगह थी और ऐसा लग रहा था कि जैसे ये लोग किसी नई जगह पर आ गए हों। जिसके बाद ये हुजिया फेंग नाम की जगह पर संगीत सुन रहे होते हैं और ऑब्वियसली ऐसे बिताने के लिए एक साल अभी भी काफ़ी स्लो था, लेकिन ऑब्वियसली जॉन को पता था कि अब ये जाने का टाइम है। पीएलएस आर्क पे चढ़ने के बाद जॉन अभी भी एक गाने को गुनगुना रहा होता है, जबकि जिया जंगुई किनारे पर बैठकर अपनी स्माइल को दबाने की कोशिश कर रहा होता है और वो एक जासूस की तरह लग रहा था जो वास्तव में अपने काम में सक्सेसफुल हुआ। अब थाउजेंड स्टार सिटी के बाद जो नेक्स्ट टारगेट था वो था डाउ डी कॉन्टिनेंट। साथ ही ये जो फियरलेस आर्क थी ऑब्वियसली डिंग्यू द्वारा सावधानी पूर्वक बनाई गई थी, तो इसकी जो स्पीड थी वो पहले से ही लिमिटलेस थी। दूसरे वर्ड्स में जब तक आपके पास पर्याप्त एनर्जी है और ओरिजिन कोई, आप इसकी स्पीड को किसी भी लेवल तक पहुंचा सकते हैं। जिसके बाद जॉन कहता है वाइड में जर्नी किए हुए बहुत टाइम हो गया है। फर्स्ट टाइम जब हम यहाँ आए थे तब डाउडी कॉन्टिनेंट से यहाँ तक आने में कभी साठ साल लगे थे, लेकिन अब इसे घटाकर वास्तव में पाँच साल कर दिया गया है। साथ ही ऑब्वियसली फियरलेस आर्क धीरे धीरे डाउडी कॉन्टिनेंट की तरफ स्पीड से बढ़ रहा होता है। कहना क्या चाहता है राइटर, धीरे धीरे तेजी से बढ़ रहा था। जॉन अपने चारों तरफ सब कुछ देखता है तो उसे अपनेपन का एहसास होता है, क्योंकि वो वही डाउडी कॉन्टिनेंट था जहाँ पे वो डुकी कॉन्टिनेंट से आया था और काफ़ी समय तक जॉन यहाँ पे देखता ही रहता है। लेकिन तभी जैसे ही जॉन का शिप वहाँ पे पहुँचा था और जॉन शिप के डेक पे खड़ा हुआ होता है तो उसकी आंखों में एक अलग ही एक्साइटमेंट होता है। और वहीं डाउडी कॉन्टिनेंट में कहीं एक पवेलियन पे एक ओल्ड मैन जो पालथी मार के बैठा हुआ होता है और अपने सामने की शतरंज को देख रहा होता है और किसी गहरे थॉट में पड़ा हुआ होता है। उसी समय वो सिर हिलाता है और उसकी आंखें चमकती है और वो तुरंत ही कहता है, ये तो उसका ऑरा है, क्या ऐसा हो सकता है कि वो बच्चा वापस आ गया? ओल्ड मैन की पूरी बॉडी कांप गई होती है और अगले ही पल वो पवेलियन से गायब होकर विशाल फियरलेस आर्क के सामने पहुंच जाता है और ओल्ड मैन के चेहरे पर एक स्माइल होती है। जो एंड जो डेक पर खड़ा होता है उस ओल्ड मैन को देखता है तो तुरंत ही रिस्पेक्टेडली उन्हें ग्रीट करते हुए कहता है, सीनियर जियो वूटियान, बहुत दिन हो गए आपसे मिले हुए। जो देख करते जियो वूटियान हंसते हुए कहते, ओहो अब पता चला मेरी आंखें तो वास्तव में काफ़ी शातिर हैं। उन्होंने फील कर लिया था कि जॉन काफ़ी स्ट्रांग हो गया है और जो वूटियान जैसे इस्तेमाल करते हैं तो जोयान भी इस लेवल तक पहुंचने के लिए जो वूटियान के लिए काफ़ी ग्रेटफुल होता है और अपनी ग्रेटनेस को शो भी करता है उन्हें रिस्पेक्टेडली ग्रीट करके। और तुरंत कहता है रास्ते में सीनियर की मदद के बिना वास्तव में ये जर्नी काफ़ी मुश्किल होती, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सीनियर। तो वो तुरंत कहते हैं आपको इस बार जाने की कोई जल्दी नहीं है, है ना? हालांकि जॉन हमें इस, इस बार पहले ही आ गया था, लेकिन ऑब्वियसली वो हमेशा ही जाने की जल्दबाजी में रहता था। तब जॉन कहता है कोई जल्दी नहीं, कोई जल्दी नहीं, कम से कम सीनियर के साथ एक ड्रिंक तो कर ही सकते हैं। ऐसा कहते जॉन स्माइल करता है। तभी जो वूटियन कहते हैं अच्छा है अच्छा है, वैसे मैं भी जल्दबाजी में नहीं हूँ, तो पहले तुम अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम बिता सकते हो, जब तुम खाली हो जाओ तो तुम मुझे मिलने आ सकते हो। ऑब्वियसली जो वूटियन जॉन के थॉट्स को अच्छे से जानते थे, इसलिए वो तुरंत ही से लाते हैं। और इसके बाद वो तुरंत ही कहते कुछ अच्छी वाइन लाइएगा और मुझे अपनी लाइफ के कुछ अच्छे एक्सपीरियंस के बारे में बताइएगा। और इतना कहने के बाद जो बूटियन गायब हो गए होते हैं। जिसके बाद जॉन डिंग्यू को फियरलेस आर्क को छोटा करने के लिए कहता है। आखिरकार फियरलेस आर्क बहुत बड़ा था और ज़्यादातर लोगों का ध्यान अट्रैक्ट करी ये अच्छी बात नहीं थी। साथ ही पूरे डाउडी कॉन्टिनेंट को देखते हुए इन हजारों वर्षों में डाउडी कॉन्टिनेंट पूरी तरीके से बदल चुका था।
साथ ही इसमें तो धरती को हिला देने वाले चेंजेस हुए थे। साथ ही ने फील किया था कि यहाँ की जो ओरिजिन कोई है वो पहले के कंपेरिजन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जिसके बाद जॉन की डोमेन लेवल की स्पिरिचुअल पावर चारों तरफ फैल जाती है और अनगिनत लोगों को जॉन स्कैन करता है, जिससे जॉन के चेहरे पे एक स्माइल आ जाती है, क्योंकि डाउडी कॉन्टिनेंट का विकास काफ़ी ज़्यादा स्पीड से हुआ था और कम से कम ये वो एरिया नहीं था जिसे अब ब्लैक गॉड रियलम भी, ब्लड गॉड रियलम भी आसानी से धमका सकता था। यहाँ तक कि जुक्सी सिटी में तो और भी ज़्यादा चेंजेस हुए थे। और जब आप जुक्सी सिटी के ऊपर आसमान को देखते तो ज़्यादातर आसमान बार्म होल से भरे हुए थे, जिससे ऐसा लग रहा था कि आज का जुक्सी सिटी पहले के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा हो गया है। और इस टाइम पे जुआन भी डाउडी कॉन्टिनेंट में था, तो ऑब्वियसली डाउडी कॉन्टिनेंट का रियलम मास्टर होने के कारण जुआन की पावर पहले से ही काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, जिससे जुआन की आंखें चमकने लगती हैं। उसने कभी भी नहीं सोचा था कि वास्तव में डाउडी कॉन्टिनेंट से जाने के दौरान डाउडी कॉन्टिनेंट वास्तव में ऐसा हो जाएगा। ऐसे धरती हिला देने वाले चेंजेस अतीत में, पास्ट में डाउडी कॉन्टिनेंट में फाइटिंग इमॉर्टल तक पहुंचना पहले से ही काफ़ी बड़ा बैरियर था, लेकिन अब डाउडी कॉन्टिनेंट में न केवल काफ़ी पावरफुल फाइटिंग इमॉर्टल थे, बल्कि जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा था ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग होते जा रहे थे। साथ ही और भी ज़्यादा डाउ इमॉर्टल लेवल के वॉरियर्स सामने आते जा रहे थे। और अगर इसी तरीके से डाउडी कॉन्टिनेंट अपग्रेड होता रहा तो यह केवल कुछ टाइम की बात है कि यह एक सेंट्रल रियलम में बदल जाएगा। हालांकि तभी एक आवाज़ आती है, जुक्सी सिटी मोड़ना बना है, क्या आप नहीं जानते? हालांकि जब जॉन अभी पूरी जुक्सी सिटी को देख रहा था, कुछ फिगर्स का ग्रुप तुरंत ही जो यान की तरफ दौड़ पड़ता है। साथ ही ऐसा ही नहीं कि सिर्फ वो, बल्कि चारों तरफ से लोगों का ग्रुप आ रहा होता है जिसने जो यान और बाकी लोगों को घेर लिया था और जियान को किलिंग इंटेंट और के साथ देख रहे थे। वो तुरंत ही कहते हैं कि आपके पास सिटी के अंदर एंटर होने का ऑर्डर है। और जैसे ये मेन जनरल जियान से पूछता है, जियान अपना सिर हिलाते हुए कहता है, ये सही है, अगर मैं रूल्स को वायलेट करता हूँ तो मैं सिटी में एंटर होने का ऑर्डर कैसे ला सकता हूँ? तभी जनरल कहता है, आप तीनों लोग काफ़ी ज़्यादा संदिग्ध हैं, इसीलिए हमारे साथ चलिए। और जनरल काफ़ी हैरान होता है। जब जियान को जुक्सी चैंग जुक्सी सिटी के गार्डों द्वारा स्काउट किया जाता है तो उसे सीधा ही जियो मैंसन में ले जाया जाता है। और पहले के जैसा जियो मैंसन अब बिल्कुल नहीं था, बल्कि यह काफ़ी शानदार हो गया था। तभी गार्ड तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है, जल्दी करो और कियान लाओ और पैलेस मास्टर ले साओलोंग को तुरंत ही बताओ। और इसके बाद जियान और बाकी लोगों को जैसे ही जियो मैंसन ले जाया जाता है तो यह देखकर तीनों लोग काफ़ी ज़्यादा सुस्त रहते हैं, जबकि हर कोई काफ़ी हैरान होता है क्योंकि डाउडी कॉन्टिनेंट में लगभग हर कोई जुक्सी सिटी के अंदर जो यान के रूल्स को जानता था और जो यान को, लेकिन उन्हें लग रहा था कि ये तीन कौन बेवकूफ़ है जो रूल्स को फॉलो नहीं करते। साथ यहाँ पे एक न्यू क्रिएट मेन हॉल होता है और मेन हॉल में लोगों का आना जाना लगा हुआ होता है और ये देखा जा सकता है कि जियो मैंसन जुक्सी शहर के सभी मामलों को लीड करता है और जुक्सी सिटी का सेंटर है। तभी एक हाई अथॉरिटी वाला जनरल तुरंत ही आता है, पैलेस मास्टर और कियान लाओ बहुत ज़्यादा बिजी हैं, तुम मुझे बताओ क्या बात है।
जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, मुझे रिपोर्ट करनी कि ये तीनों लोग निजी तौर पर जुक्सी सिटी के ऊंचाई पर उड़ रहे थे। साथ ही सिटी में एंटर होने का इनके पास कोई भी ऑर्डर नहीं है, ये बहुत संदिग्ध हैं। साथ ही यह सुनने के बाद मुझे नहीं पता कि ये तीनों लोग आउटर वर्ल्ड से आए थे या नहीं, लेकिन वो तुरंत ही अपनी आंखों को उठाकर जॉन और तीन लोगों को देखता है और फिर उसकी आंखें जो यान के ऊपर रुक जाती है और वो कुछ सकबरी आंखों से देखता है। जिसके बाद जनरल कहता है, ये चेहरा बहुत फैमिलियर लगता है, क्या हम एक दूसरे को जानते हैं? और जनरल अपने दिमाग में जॉन के चेहरे को याद कर रहा था कि कहाँ देखा है, कहाँ देखा है, कहाँ देखा है। तभी जॉन कहता है कि आप बगल में मेरे इस मेरे बगल में इस स्टैचू को देख सकते हैं। और स्माइल करते हुए जॉन सिर घुमाता है। जॉन को भी नहीं पता था कि जियो मेंशन में उसकी दस फीट की ये विशाल स्टैचू कब बनाई गई थी, लेकिन जरूरी है ले साओलोंग ने किया होगा। दूसरी तरफ जॉन की बात को सुनकर जो जनरल होता है वो तुरंत ही रुकते हुए उस स्टैचू को देखता है और फिर जो यान को, और इसके बाद वो सिर घुमाकर फिर जियान को देखता है और फिर स्टैचू को, और अचानक ही उसे एहसास होता है कि ये जो उसके सामने का पर्सन है वो वही मिथ का लेजेंडरी पर्सन है जिसने डाउडी कॉन्टिनेंट को पूरी तरीके से बदल कर रख दिया। वो तुरंत ही कहता है जी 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 जियो मेंशन के master master Daodi continent master continent real master, मुझे खेद है, मैं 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 अंधा था, मैं अंधा था। वो बंदा तुरंत ही घुटनों के बल बैठ गया होता है और जितने भी आसपास के लोग होते हैं जब उस जनरल को घुटनों के बल बैठा हुआ देखते हैं तो सभी लोग हैरान होते हैं। यहाँ तक कि यहाँ पे काफ़ी सारे लोग देख रहे थे और हॉल से एक आवाज़ आती है, मेन हॉल में कौन शोर कर रहा है। जैसे ही आवाज़ आती है तो सभी लोग तुरंत ही रास्ता देते हैं और ले साओलोंग पर्पल क्राउन पहने और कढ़ाईदार कपड़े पहने हुए काफ़ी शानदार जियो पैंसन के मैंशन मास्टर की तरह एहसास देते हुए बाहर की तरफ आते हैं। लेकिन ये जो उनका लग्जीरियस बिहेवियर होता है एक पल में गायब हो गया होता है अपने सामने के पर्सन को देखकर। जिस पर्सन के चेहरे पर एक स्माइल थी वो तुरंत ही कहते हैं, मास्टर, मास्टर जियो, आप आपको काफ़ी टाइम से नहीं देखा। जो यान तभी कहता है काफ़ी टाइम हो गया हमें मिले हुए। और ले साओलोंग की प्रेजेंस को देखकर तो यान वास्तव में पहचान ही नहीं पा रहा था, लेकिन चेहरे पे जो स्माइल थी वो बिल्कुल रियल थी। आखिरकार ये वो लोग थे जिसने जुआन के लिए लाइफ और डेथ का बैटल भी किया था। दूसरी तरफ ले साओलोंग जो होते हैं जुआन के सामने सीधा ही घुटनों के बल बैठ गए होते हैं और उन्होंने जो यान को देखते हुए कसकर अपनी मुट्ठियां पकड़ रखी होती हैं। दूसरा जुआन ये देखकर तुरंत ही आगे बढ़कर उन्हें उठाता है। तभी यान कहता है क्या क्या हमने लॉन्ग टाइम से एक दूसरे को नहीं देखा? तो एक भाई को दूसरे भाई के सामने घुटने टेकने की कोई ज़रूरत है? और जान रिस्ट्रिक्टली ऐसे कहता है तो ले साओलोंग की आंखें चमकने लगती हैं और एम्बेरस होकर वो अपना सिर खुजलाते हैं। वो तुरंत ही कहता है आप वापस आ गए, आप वापस आ गए, मैं सच में थक चुका हूँ। हालांकि यहाँ पे जियो मैंसन को उसने काफ़ी एक्सपेंड किया था, लेकिन उसने उस जगह को कभी भी टच नहीं किया जहाँ कभी जियो यान रहता था। साथ ही ले साओलोंग तुरंत ही कहता है मैंने आज ही उस जगह को लोगों को साफ करने के लिए कहा था, क्या वास्तव में यह कोइंसिडेंस है? साथ ही वो स्माइल कर रहे होते हैं और जियो यान भी अपने चेहरे पे स्माइल को छिपा नहीं पा रहा होता। साथ ही ले साओलोंग जियो यान को देख रहा होता है कि उसके इंप्रेशन में कुछ गड़बड़ है, तो वो थोड़ा सा ठिठक गया होता है और तुरंत ही कहता है मास्टर जियो। जिसके बाद ले साओलोंग कुछ नहीं पूछता, लेकिन वो जियो यान की तरफ देखता है और उसे पता था कि कुछ तो हुआ होगा जो जियान को वास्तव में बोझ महसूस करा रहा है।
तभी जान कहता है ये एक लंबी कहानी है, फिर बाद में इस पे बात करते हैं। साथ ही चिंता मत करो, मैंने उनसे वादा किया था, इसलिए मैं उन्हें ढूंढने के लिए हर पॉसिबल कोशिश करूंगा। और ले सालोंग को देखते हुए जान को एक पल के लिए कुछ खोया हुआ महसूस होता है और जान को एक ऐसे बच्चे की तरह फील हो रहा था जिसने वास्तव में अपनी किसी कीमती चीज को खो दिया हो और अब वो अंदर ही अंदर डरा हुआ महसूस कर रहा है। साथ यहाँ पे ले सालोंग भी अचानक ही रुक गए होते हैं क्योंकि वो जानते थे कि इस टाइम पे जोयान का मूड थोड़ा सा खराब है, लेकिन ले सालोंग फिर भी स्माइल करता है और मुस्कुराते हुए जॉन के कंधों को थपथपाते हुए कहता है ये ठीक है मिस्टर जियो, हम अभी भी आप पर विश्वास करते हैं, चाहे कुछ भी हो, हमारे दिल हमेशा जुड़े रहते हैं, चाहे लाइफ हो या डेथ, आपको बहुत ज़्यादा समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हालांकि जॉन तो वापस आ गया है, लेकिन हर कोई जो डाउडी कॉन्टिनेंट को छोड़कर जॉन के साथ चला गया था वे सब चले गए। दूसरा जॉन भी अपनी जानबूझकर उदासी को छिपाते हुए हेल्पलेस तरीके से इस्तेमाल करता है। आखिरकार डाउडी कॉन्टिनेंट में ले सालों को देखने के बाद वो और भी ज़्यादा दुखी था क्योंकि जान के पीछे शोरगुल वाले लोग गायब थे। दूसरा जोयान की प्रेजेंस सभा के झोंके की तरह थी जो एक ही पल में पूरी की पूरी जुक्सी सिटी में फैल गई होती और ये साले लोग तो जुक्सी सिटी में भाई जश्न की तैयारी कर रहे होते हैं, हर जगह पार्टियां चल रही होती है, इनको पार्टी का बहाना चाहिए भाई। एक पल में पूरे के पूरे डाउडी कॉन्टिनेंट बिल्कुल नए साल के जश्न जैसा माहौल होता है। हालांकि जॉन ने हजारों सालों तक डाउडी कॉन्टिनेंट में ब्लड गॉड रियलम के खिलाफ फाइट लड़ी थी। इसके बारे में कोई नहीं जानता था कि अगर जो या नहीं होता तो वे जिस वर्ल्ड में रहते हैं वो दूसरे वर्ल्ड द्वारा डिस्ट्रॉय कर दिया गया होता, और ये जो यान के कारण ही है कि डाउडी कॉन्टिनेंट आज की तरह तेजी से अपग्रेड हो पा रहा है। साथ ही जो यान के आने के कारण ही डाउडी कॉन्टिनेंट में तेजी से ग्रोथ हुई थी और आपस की जो आर्मीज और एनिमीज के बीच की फाइट थी वो बंद हो चुकी थी। साथ ही जुक्सी सिटी में यह खबर जैसे ही हर जगह पर फैलती है तो डाउडी कॉन्टिनेंट में रहने वाला हर एक पर्सन जो शायद अपनी जगह पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग लोग थे, कुछ रूलर्स थे, कुछ हीरोज थे, कुछ मास्टर्स थे और स्ट्रॉन्ग पर्सन थे जो डाउडी कॉन्टिनेंट में अपनी प्रेजेंस को रखते थे, वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं और ऑब्वियसली जॉन से मिलना चाहते थे। जॉन जो जियो मैंसन में लौट आया था सब कुछ उसके लिए पहले ही जैसा था, भले ही ले साओलोंग ने जियो मैंसन को अपग्रेड कर दिया हो, फिर भी वहाँ पे वो जगह बिल्कुल सेफ थी जहाँ जियो यान और उसकी फियरलेस टीम के मेंबर रहते थे। सत्यजान यहाँ पे दरवाजे पे खड़ा होकर सब कुछ देख रहा था। उसे अभी भी वो दिन याद थे जब हर कोई एक शोर के शराबे के साथ यहाँ पे बैठता था, लेकिन अब सब कुछ पलक झपकते ही एक धुएं में बदल गया था। मुझे पता नहीं क्यों लेकिन बुरा लग रहा है थोड़ा थोड़ा सा। जैसे जैसे जॉन आगे बढ़ रहा होता है कदम भारी होते जा रहे होते हैं और जियो मैंसन में एंटर करने के बाद जॉन की सभी यादें धीरे धीरे वापस आ रही होती हैं, जिससे जॉन की आंखें गीली होने से बच नहीं पाती। ले सालोंग यहाँ पे कुछ भी बात नहीं करते, लेकिन जियो हवेली में चुपचाप जॉन के साथ चल रहे होते हैं। उसे पता था कि चाहे वो कुछ भी कहे वो मदद नहीं करेगा, इसलिए चुप रहना ही सबसे बड़ा और सबसे अच्छा काम होगा, ताकि जॉन यहाँ पे चुपचाप हर एक चीज़ को देखते हुए थोड़ा सा रिलैक्स हो सके। और काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद जॉन एक लंबी सांस लेता है और धीरे धीरे अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करता है और ले साओलोंग की तरफ देखता है और कहता है, ऐसा लगता है कि आपने अपना ज़्यादातर टाइम जियो मैंसन के मैनेजमेंट में बिताया है और अपने कल्टीवेशन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया।
कहे कि उनको बहुत टाइम पहले से ही डाउजियन लेवल पर ब्रेक थ्रू कर लेना चाहिए था, लेकिन वो अब तक नहीं कर पाए थे। जॉन तुरंत ही कहते हैं, अभी भी आप डाउडी लेवल पर क्यों अटके हुए हैं? जो देखकर ले सालोंग भी थोड़ा सा एम्बेरस होते हुए सिर खुजलाते हैं और कहते हैं, ईमानदारी से कहूँ तो मैं हाल ही में नाइन स्टार डाओ एम्परर पर पहुंचा हूँ, इसीलिए मुझे डर है कि अभी भी इसमें कुछ टाइम लगेगा। तभी यान ले सालोंग की तरफ देखता है और अपने कंधे को उठाते हुए स्माइल करते हुए कहता है, यह ठीक है। हालांकि ले सालोंग अगर अभी भी स्ट्रांग है या नहीं उसे इस बात से कोई मतलब नहीं था। अगर उसके पास चांस है तो वो जोयान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लाइफ और डेथ के लिए फाइट करने को तैयार था, क्योंकि ऑब्वियसली ले सालोंग के लिए इस तरीके की रिलैक्स लाइफ अभी भी काफ़ी ज़्यादा बोरिंग होती जा रही थी। हालांकि ले सालोंग जब अपने थॉट को जान को बताता है तो जान तुरंत ही कहता है, मेरे साथ आना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप जियो मेंशन के मैनेजमेंट को ख़त्म करने और जुक्सी सिटी के बाहर निकलने के लिए आ सकते हैं। हालांकि डाउडी कॉन्टिनेंट अभी भी काफ़ी बड़ा है और इसमें काफ़ी सारे चांसेस हैं और कम से कम आप यहाँ पे बाहर की तुलना में हज़ारों गुना सेफ हैं। जॉन जैसे ये कहता है, ला ले सालोंग ऑब्वियसली इस बात से इनकार नहीं करते और हल्के से सेलाते हैं। तभी जॉन बैठ कर यहाँ ले सालोंग के साथ चाय बना रहा होता है कि तभी अचानक से बाहर से तेज कदमों की आवाज़ आती है और वो अपनी निगाहों का पीछा करता है। तो वो देखता है कि यहाँ पे सौ प्लस लोग होते हैं, उन्हें लीड करने वाले जो लोग होते हैं वो होते हैं कियान लाओ। कियान लाओ तो तुम्हें पता ही जैसे जॉन ने बचाया था उस जगह से और वो सबसे स्ट्रॉन्ग इमॉर्टल थे उस टाइम पे। तभी वो तुरंत ही कहते हैं, रियल मास्टर आपकी वापसी पे वेलकम है, और तुरंत ही जॉन को ग्रीट करता है। तभी जॉन धीरे से अपना सिर हिलाता है और तुरंत ही जॉन को पता था कि डाउडी कॉन्टिनेंट कितनी तेज़ी से ग्रो होने में इनका ग्रेट कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। जिसके बाद जॉन कहता है, मेरी अनुपस्थिति के दौरान डाउडी कॉन्टिनेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हालांकि इसके बदले में ये कुछ भी नहीं है, लेकिन हाल ही के कुछ सालों में मैंने काफ़ी सारे ट्रेजर प्राप्त किए हैं, इसलिए मैं इन सभी को आपको इनाम के तौर पर दूंगा। और इसके बाद जॉन अपने हाथ को बढ़ाता है और उसके सामने काफ़ी सारे पिल्स, वेपन्स और आर्मर्स आ जाते हैं, जो जॉन ने ऑब्वियसली हर जगह से लूटे थे ही, पूटे लूटे पूटे कूटे थे। हालांकि ये चीज़ें निश्चित तौर पर जॉन के लिए बेकार थी, लेकिन ये लोग फाइटिंग इमॉर्टल थे और उनके लिए तो ये ट्रू वेपन्स और ट्रेजर्स थे, जिससे तो हर कोई जॉन को और भी ज़्यादा तारीफ भरी नज़रों से देखते हुए कहता है, रियल मास्टर आप तो वास्तव में आ गए हैं, इसीलिए अब डाउडी कॉन्टिनेंट को आपकी मैनेजमेंट में सौंप दिया जाएगा। मुझे उम्मीद है कि आपके लीडरशिप में डाउडी कॉन्टिनेंट और भी रिच होगा। और कियान लाओ जियान की तारीफ कर रहे होते हैं। ऑब्वियसली वो एक होशियार पर्सन थे और वो एक नज़र में महसूस कर सकते थे कि जॉन की पावर काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल पर पहुंच चुकी है, उस लेवल पर जहां पे शायद वो उम्मीद भी नहीं कर सकते थे। तभी यान कहता है, आपका स्वागत है कियान लाओ, अगर ये मैं होता तो मैं आपके जितना अच्छा नहीं होता, लेकिन क्या आप पहले कभी ब्लड गॉड रियलम में गए हैं? जॉन ने अचानक इसके बारे में सोचा, क्योंकि जब वो जुक्सी सिटी में आया था तो यहाँ के जो गार्ड थे वो थोड़ा सा तंज लग रहे थे, आई मीन तंग लग रहे थे, इसलिए जॉन ये पूछता है। तभी कियान लाओ तुरंत ही कहता है, मैं कभी भी ब्लड गॉड रियलम में नहीं गया, लेकिन कुछ जहाज दिखाई दिए थे जो ब्लड गॉड रियलम के अपोजिट थे और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हाई क्वांटिटी में हमारा गोल्डन सी वाटर चुरा लिया। और ऐसा कहते वो एक बार फिर से उन्हें ग्रीट करते हैं। साथ ही वो तुरंत ही कहते हैं, मुझे उम्मीद है कि रियलम मास्टर हमें माफ़ कर देंगे।
क्योंकि लॉन्ग सोल्यूशन के लिए हमने पेशेंस रखना ही चूज़ किया था ताकि यहाँ पे कोई फाइट ना हो। साथ ही कियान लाओ के माथे पर ठंडा पसीना आ रहा होता है और उसे डर था कि जॉन डाउडी कॉन्टिनेंट के रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट न कर पाने के कारण उन्हें दोषी ठहराएगा। तभी जान कहता है, कियान लाओ, आपको इसके लिए खुद को दोष देने की कोई जरूरत नहीं, हम पूरी तरीके से आश्वस्त नहीं हैं, मतलब कंफर्म नहीं है, तो पेशेंस रखना सबसे अच्छी चीज़ है। अगर किसी ने कुछ हमसे लूट लिया है तो हम उससे वापस उन चीज़ों को लूट सकते हैं, यह केवल टाइम की बात है। साथ ही जॉन के वर्ड्स में एक अलग ही दबंग हो रहा होता है। आखिरकार कियान लाओ और इन सभी लोगों को जो यान ने रैन वापस से उस जगह से बचाया था और कियान लाओ एंसेस्टर काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड थे और वो सबसे पहले ही strong five star fighting immortal तक पहुंच गए थे और डाउडी कॉन्टिनेंट में कल्टीवेशन की इस स्पीड को पहले से ही दिखा पाना काफ़ी ज़्यादा हैरानगी वाली बात थी। तभी यान कहता है क्या एंसेस्टर कियान लाओ ने कभी भी इन शिप्स के बारे में देखा है और इनकी कुछ स्पेशलिटीज़ बताई हैं जिन्होंने हमारे रिसोर्सेज को छीन लिया, आखिरकार हमें उनसे वो चीज़ें वापस भी तो छीननी है। तभी कियान लाओ के हाथ में एक लाइट चमकती है और कई स्क्रॉल दिखाई देते हैं जो वो जो यान को देते हुए कहता है ये कुछ है स्कैन है। और इतना कहने के बाद वो देखता है कि इसमें शिप बने हुए होते हैं जिसमें से एक में आइस लिखा हुआ होता है। जिसके बाद जुआन तुरंत ही उन सभी स्क्रॉल्स को डिंग्यू को सौंप देता है, क्योंकि अब जुआन वापस आ गया था तो जिन लोगों ने इन्हें धमकाया था उन सभी को भी तो धमकाने की जरूरत थी। दूसरी तरफ डिंग्यू तुरंत ही उस ड्राइंग को ले लेती है और आसपास की जगह की तलाश करना स्टार्ट कर देती है अपने शिप के स्काई कंपास का यूज़ करके। हालांकि तभी उसी टाइम पे बाहर से तेज कदमों की आवाज़ सुनाई देती है और इससे पहले कि कोई आ पाता आवाज़ पहले से ही बाहर से आती है कि लड़के तुम आ गए और वापस आने के बाद भी तुम सांस नहीं ले रहे। जैसे ही जॉन आवाज़ सुनता है तो वो तुरंत ही खड़ा हो गया होता है, क्योंकि दूर से आने वाला पर्सन कोई और नहीं बल्कि डेमन एम्परर किंग हाउरान होता है, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है ब्रदर किंग हाउरान, और तुरंत ही उसे रिस्पेक्टेडली ग्रीट करता है और बिल्कुल 90 डिग्री झुक गया होता है, जो देखकर तो किंग हाउरान काफ़ी ज़्यादा स्पेशल महसूस करता है और तुरंत ही आगे बढ़कर जोयान को सपोर्ट करते हुए आगे बढ़ता है। तभी जोयान अपने सिर को उठाता है और उसे देखता है तो उसकी आंखें पहले से लाल होती हैं। जोयान तुरंत कहता है मैंने वास्तव में आपको काफ़ी टाइम से नहीं देखा और आज जब मैं सीनियर ब्रदर को देखता हूँ तो मुझे सच में रोना आता है। मेरे सीनियर ब्रदर में इतना बड़ा अट्रैक्शन कब से आ गया? जो सुनकर किंग हाउरान स्माइल करता है, लेकिन वो चारों तरफ देखता है तो अचानक ही उसकी स्माइल गायब हो गई होती है और वो तुरंत ही कहता है मुयर कहाँ पर है? उसे तुरंत ही एहसास होता है कि मुयर यहाँ नहीं है। तभी जॉन कहता है एक फाइट में हर किसी की डेथ हो गई जिसमें मैं भी शामिल था। और उसके बाद जॉन सिर उठाता है और उसकी आंखों से आंसू आ रहे होते हैं। साथ ही वो ऑब्वियसली किंग हाउरान को कोई भी जस्टिफिकेशन नहीं दे सकता था क्योंकि उन्हें उसने किंग मुयर को प्रोटेक्ट करने का वादा किया था। तभी किंग हाउरान तुरंत कहता है हर कोई मर गया। किंग हाउरान की पूरी की पूरी बॉडी कांपने लगती है। तभी जॉन कहता है लेकिन चिंता मत करो ब्रदर, चाहे कुछ भी हो मैं उन्हें पाताल से बाहर निकाल लूंगा। हालांकि भले ही उनकी डेथ हो गई हो वो फिर से रेनकार्नेट हो सकते हैं। और जॉन सिर उठाकर किंग हाउरान को सीरियसली देखता है तो किंग हाउरान तुरंत ही कहता है जो मर चुका है वो वापस से कैसे रेनकार्नेट हो सकते हैं। किंग हाउरान को तो दिल ही टूट गया होता है जब वो ये सुनता है। साथ ही उसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि ऐसी भी कोई तरीका है कि कोई मरा हुआ इंसान वापस से आ सकता है, क्योंकि ऐसा होता तो कोई मरता ही क्यों यार।
साथ ही जॉन भी इन चीज़ों के बारे में बताने में कैपेबल नहीं था कि फियरलेस आर फियरलेस टीम की हालत अभी भी क्या है। हालांकि क्योंकि जियो यूली ने ऐसा कहा था कि उन सभी को बचाया जा सकता है तो ये सच ही होना चाहिए, और हो सकता है कि इतने सालों के बाद सभी को रेनकार्नेट कर दिया गया हो, लेकिन वे सभी हो सकता है कि अभी भी अंडरवर्ल्ड में हो। तभी किंग हावरान कहता है कि आप कितने परसेंट कंफर्म हैं, और उसने जोयान को विश्वास करना चुना था। तभी जान कहता है सौ परसेंट। और जान के कमिटेड आंसर को देखकर किंग हावरान थोड़ी देर के लिए तो जो यान को ही देखता रहता है, जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है ब्रदर मैं आप पर विश्वास करता हूँ। डाउडी कॉन्टिनेंट भी उनके वापस आने का इंतजार करता है। और किंग हावरान जैसे ये कहता है थोड़ा सा माहौल उदास हो गया होता है। किंग हावरान को पता था कि जोयान भी अंदर से बहुत परेशान है, इसलिए किंग हावरान फोर्सफुली स्माइल करता है और अपना सबसे बेस्ट करता है और यहाँ की सबसे बेस्ट टी बाहर निकालता है, जो जियान द्वारा डाउडी कॉन्टिनेंट में लाई गई जुक्सी सिटी में जो जुक्सी टी थी वो पहले ही खत्म हो चुकी थी। हालांकि जॉन को रास्ते पे काफ़ी अच्छी अच्छी टी मिली, लेकिन उनमें से किसी का भी स्वाद उसके होम टाउन की जुक्सी टी जैसा नहीं था। तभी एक आवाज़ आती है, लड़के हम हजारों सालों से अलग हैं, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम हम सभी को भूल चुके हो? और दरवाजे के बाहर से फिर से आवाज़ आती है और याओ क्लेन से याओ एओटियान तुरंत ही वहाँ पे आ जाते हैं। जॉन अभी भी डाउडी कॉन्टिनेंट में लौटा था, इसलिए उसे एक एक करके सभी सीनियर्स से मिलना था, लेकिन उसने कभी भी नहीं सोचा था कि सभी सीनियर्स उसके बारे में सोचकर तुरंत ही उससे मिलने के लिए आ जाएंगे। तभी वो तुरंत ही कहते हैं मैं तो आपकी चिंता के लिए आपको धन्यवाद देने के लिए आया हूँ। साथ ही जो मैंसन पहले से ही लोगों से भरा हुआ था और सभी की नज़रें जो यान पर टिकी हुई होती है, क्योंकि ये बात तो सभी को पता थी कि न केवल जोयान जो मैंसन का हीरो है बल्कि पूरे डाउडी कॉन्टिनेंट का हीरो और सबसे बड़े भाई के तौर पर ऑब्वियसली किंग हारान जोयान की पोजीशन को बनाए रखने में हमेशा ही उसकी मदद करते थे, इसलिए वो बिल्कुल भी कंजूस नहीं थे। और चाय बनाते हुए जितने भी लोग यहाँ पे आए थे सभी को वो जुक्सी टी पिलाते हैं और ऑब्वियसली इस तरीके की अच्छी चाय सभी के लिए तारीफ के लायक थी। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है हजारों साल बीत गए, मैंने सोचा था कि चीज़ें हमेशा की तरह बदल जाएंगी, लेकिन मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि वास्तव में डाउडी कॉन्टिनेंट अभी भी वही डाउडी कॉन्टिनेंट होगा। यहाँ तक कि मेरे सीनियर्स भी अभी भी यंग और परफेक्ट होंगे। दूसरे जियो मैंसन के अंदर के जितने भी लोग होते हैं सभी लोग जियान के लिए काफ़ी ज़्यादा ग्रेटफुल होते हैं। साथ ही ले साओलोंग तुरंत ही अपने हाथों को हिलाते हुए सभी मेहमानों का वेलकम करते हैं और बढ़िया वाइन और खाने का इंतजाम करते हैं। जो हवेली में जितने भी लोग थे सभी ऑब्वियसली ओल्ड फ्रेंड थे। जिसके बाद जॉन दे दनादन वाइन के गिलास को टोस्ट करता है और एक के बाद एक खुशी वाला माहौल स्टार्ट हो जाता है। और शायद ही इन चीज़ों को देखने के बाद और इन्हें खोने के बाद जॉन महसूस कर सकता है कि दोस्ती और रिलेशन कितने ज़्यादा कीमती होते हैं और शायद इनमें से कुछ लोगों में घमंड है। साथ ही यहाँ पे ऑब्वियसली कुछ लोग जो यान पे काफ़ी ज़्यादा तारीफ भी करते हैं, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कम से कम जो यान की नज़रों में हर कोई मुस्कुरा रहा था और ये चेहरे जोयान को काफ़ी पसंद थे। जिसके बाद ये चाय वाय और वाइन वाला जो माहौल होता है काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलता है, यहाँ तक कि जो यान को भी याद नहीं था कि उसने कितनी वाइन पी ली, लेकिन पास्ट की हर एक मेमोरी जोयान के लिए काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटेड होती है और जॉन को रिफ्रेश कर रही होती है। और जॉन की वापसी का कुछ महीनों बाद धीरे धीरे ये खुशियाँ शांत होती हैं और आने वाले लोगों की क्वांटिटी धीरे धीरे कम होती है, जिसके बाद जो मैंसन वापस से अपने नॉर्मल शेप में आ गया होता है। जिसके बाद जॉन कहता है ऐसा लगता है कि हर कोई यहाँ है, लेकिन जॉन ने अब तक अपने मास्टर को नहीं देखा था। जिसके बाद जॉन थोड़ा सा कंफ्यूज होकर याओलाओ को खोजने के लिए याओ क्लेन के लिए जाने के लिए बढ़ता है, लेकिन जैसे ही जॉन दरवाजे के बाहर निकला था अचानक ही उसकी मुलाकात ले साओलोंग से हो गई। जिसके बाद जॉन जब से वापस आता तो ले साओलोंग ज़्यादातर चीज़ों को अपने पास ही खींच रहे थे और उन्होंने जॉन के साथ ही रहने का फैसला किया था। साथ ही डिंगी उन क्षेत्रों की जिम्मेदारी उठा रही थी जिन जगहों ने डाउडी कॉन्टिनेंट को लूटा था। जहाँ तक जिया जैंग हुई का सवाल था तो तुम लोग को तो पता ही है, ये मन चला आदमी कहीं भी चला जाता है। तभी ले सालोंग तुरंत कहते हैं आप कहाँ जा रहे हैं मिस्टर जियो? और जियान को अभी भी वो घर से बाहर निकलते हुए देखकर हैरान होता है। तभी जियान कहता है मैं अपने मास्टर को ढूंढने के लिए जा रहा हूँ। और जियान थोड़ा सा कंफ्यूज होता है। तभी वो कहता है मैंने इसके बारे में सोचा है, यंग मास्टर जी अपने मास्टर याओ के बारे में बात कर रहे होंगे। वो दस को पहले अपने डिसाइबल्स को डुइकी कॉन्टिनेंट की जर्नी, डाउडी कॉन्टिनेंट की जर्नी के लिए ले गए थे। जो देखकर जॉन कहता है ओह ऐसा है क्या, क्या वास्तव में वो बच्चों के साथ गए थे, उनके बच्चे भी हो चुके हैं? तभी ले साओलोंग कहते हैं ओह हाँ, उनके एक बेटा और एक बेटी। और ऐसा कहते हुए ले साओलोंग स्माइल करते हैं और थोड़ा सा हैरान और थोड़ा सा खुश दिख रहे होते हैं। जो देखकर जॉन कहता है क्या वास्तव में एक बेटा और एक बेटी, ओल्ड मैन इतना ज़्यादा फास्ट है और इतनी ज़्यादा रिलैक्स लाइफ जी रहे हैं। हालांकि जॉन काफ़ी ज़्यादा हैरान था, लेकिन उसके चेहरे पर काफ़ी लॉन्ग टाइम से खोई हुई स्माइल दिखाई देती है। कम से कम जिन लोगों की जॉन परवाह करता है अगर वो लोग खुश थे तो जो यान भी खुश था। जिसके बाद जॉन कहता है आइए इस मामले में फिलहाल मास्टर को परेशान नहीं करते, इस समय ये मेरी वाइफ और मेरे बच्चों को तलाश करने का टाइम है, जियो कोई को तलाश करने का टाइम है। ऐसा कहते हैं जॉन के चेहरे पर धीरे धीरे एक स्माइल आ गई होती है। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं पे एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो लाइक से सब्सक्राइब कर दो, comment वमेंट मार दो, कमेंट सेक्शन तुम लोग के लिए खुला हुआ है, जो चाहे तुम लोग कर सकते हो, क्योंकि अब टाइम नहीं है यार ज़्यादा, मुझे जाना है, काफ़ी सारे अरेंजमेंट करने हैं। तो बाय बाय, गुड मॉर्निंग।